नमस्कार दोस्तों मैं जयकुमान मोरिया वराणसी उत्तर प्रदेश से दोस्तों मैं कोलकाता गया था जैसे मैं आप लोगों को पिछली वीडियो में बताया था और यह सब समान है कुछ और यह टाइंग का मेरा जो है इंस्टालेशन चल रहा है तो मैं आप लोगों को थोड यह दो पॉंप हमने लिया है और यह वाला पॉंप थोड़ा निकले लिए और यह द्रेनेज के लिए जो है कि यह पाइप बना लिए लोग बोले थे कि ग्रीस का डबा लगाना ऐसे लगाना वेसे लगाना यह सब कुछ नहीं करना आपको यह इसमें फस्तरा साथ चेढा कर ल लगा हुगा है और यह यह रिस्टोन देखिए यह हमें जान पर 120 रुपे का 130 रुपे का मिल रहा है यह वाला बड़ा बड़ा साइज देखिए इसका यह बड़ा बड़ा साइज है यह वाला इस्टोन हम लगाएंगे यह जाम कम होता है ज्यादा देर तक चलता है और इसक सब्सक्राइब देखिए यह 35 वाट वा जो है कि इसका पावर कंजप्शन है और 27 प्रेशर इसका पैंसट लिटर पर मिनिट का और यह हमारा तर्पलीन है यह आपने के लिए खोल दिया था यह तर्पलीन है बहुत ही अच्छा क्वाल्टी का तर्पलीन है आप यह देख सकते हैं ध्यान से और इसका जो जॉइंड है इसका गारंटी है पांच साल तक खुल गया तो तर्पलीन वापस करके नज़ा देंगे बहुत ही अच्छा से खुम के मार्किट देखा हूं और ये सब ये समान हो गया और ये थोड़ा मैं आपको ट्रेंग दिखा देता हुं यह हमारा जो इस तरह समने उट चारों तरफ से लगा दिया है और ये इसमें प्रोटेक्टर से लग गया है और यह आप देख रहे हैं ड्रेनेज का जो है सेस सेन हैं हमारा यल वो दिख रहा है अभी इसमें हम बालू डालेंगे और आपको ध्यान रखना है कि सेंटर से आपको छे इंज डाउन रखना है मतीब इस साइट से आपको यहां से छे निच्छे वहां रखना है अताकि जो भी कचड़ा हो वं can you tell बैठ गया और वहां से जब आप पाने ड्रेंगे तो वहां से पानी आपका पूरा गंदगी निकल जाएगा और इस तरह से टैंक हमारा बना हुआ है अभी इसमें बालू डालने के बाद यह काम पूरा रेडी हो गया है इसमें बालू डालने के बाद अब इसमें तारपलिन बैठाएंगे बाऊ ठीक शाओ यह डेनेज के लिए हमने लेकि वाल लगा के रखा हुआ है यहां से यह हमरा डेनेज हो जाएगा इस तरह से यह पानी से बंद हो जाएगा इस तरह से खुल जाएगा और इधर से हम इधर हमारा पानी निकालने का जगह नहीं है तो थोड़ा दूर जाएगो तो देसे पाइप लगा के हम दूसरी जगह पानी निकाल लेंगे और इसमें ये चुड़ी बाला जो आपको चुड़ी बाला मिलता है इसके लिए जाता है However यह इसमें चुड़ी वालेमे लगाए करेशिदा पाइप में लग जाएगा में और कनेक्शन के लिए आता है Joach मुझे by jej से मिलता है मार्कित में 2 इंच का हमने जगर के लिए दो इंच का पाइप बहुत ही अच्छा है कि आप अगर 10 जालीटर का टैंक लगाते हैं तो ही आपको 3 इंच का पाइप लगाना चाहिए इसमें तो 2 इंच बहुत काफ्य हो जाता है तो दोस्तों यहीं आपको दिखाना था और यह टैंक हमारा रेडी हो रहा है बस जल्दी आपको ट्रेनिंग का भी जो बोल ले थे कुछ लोग बोल ले थे कि नहीं ट्रेनिंग का वीडियो दीजिए तो ट्रेनिंग का वीडियो आपको जल्दी मिलेगा यह थोड़ा मेरा टै कुछ देखना पड़ता है तो यह रेडी होने वाला है जैसे रेडी हो जाता है और यह इस्टालेशन तो जो है कि बहुत सारी यूटूब पर वीडियो है और इसमें कुछ बड़ी बात नहीं है यह आपको यहां से सेंटर से उपर इस साइड में आपको 6 इंच जो है कि धार बना के रखना है ताकि कचड़ा वहां जमा हो तो निकल जाए आसानी साब का बन जाता है आने वाली वीडियो में जो इसका वाटर प्रेप्रेशन होगा और इसमें जो है कि हम सेट लगाएंगे उपर सब नीम का पेड़ है तो इसमें कचड़ा उस्वा गिरेगा तो सेट लगाएंगे और जो वाटर प्रेप्रेशन है इसका उसका वीडियो आएगा और जो हेगी हम सेरियल बाइस सेडियम आपको ट्रेनिंग का वीडियू एक तरफ से बना के देंगे अगर आप वीडियो देखते हैं तो आपको में ट्रेशा लेनी की आवस्तरा है नहीं है लेकिन फिर भी कुछ लोग भाई लोग जो है कि जब जस्ती आ जा रहा है है घर पर तो बाई आ जा रहे हैं जिनको कि लेकिन आप जो है कि ट्रेनिंग का वीडियो अगर सिरियल बाइज मेरा देख लेंगे एक तरफ से लास्ट तक तो आपको कोई भी जरुवर ट्रेनिंग की नहीं होगी अब फिर भी जो भाई आना चाहते हैं बहुत सारे भाई जो है कि आगे हैं तो आना चाहते हैं जो सिखा जाता है वो सिखा जाएगा आपको और मेरे कहने का मतलब है सिदा सिदा अगर आप वीडियो देखते हैं तो आपको कोई जरुवरत नहीं है ट्रेनिंग की और जो लोग जिद करके आ रहे हैं और उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आना है तो आए और इसमें जो है कि छे इसमें अभी हम सिलेंडर नहीं लगाएंगे सिलेंडर की कोई बोई ज़रुवरत नहीं है क्योंकि मेरा पांचीजा लिटर का टैंक है यह और यह इस पंप से आपका 15,000 लिटर पानी जो है कि ब्लो हो सकता है और यह अभी मैं पाइप के बल लगा के सिलेंडर नहीं बना र चलाना है पास-पास 1000 लिटर का यह मोटर यह पंप से तो आपको जो सिलेंडर जो बनाने की जरूरत है अभी कोई जरूरत नहीं है तो दोस्तों यहीं अपडेट था और जो आगे जैसे ऐसे काम होता जाएगा मैं आपको बताता जाओंगा और वाटर प्रिपरेशन जो हमा सेखने की जरूरत ही नहीं है कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है और यह होल इसमें आप जो है कि कम से कम तीन सूथ का आपको होल करना है और इतना होल करना है कि अगर थोड़ा नीचे मचली उचली मर जाए इसमें आके चिपक जाए तो भी कोई दिक्कत ना हो ताकि पानी तो थोड़ा मेरा बड़ा था तो यहां से आपको पानी निकलना पुरा सेंटर से निकलना निक्रें तो दोस्तों आज के वीडियो मुझे पूब आने वाली वीडियो में जो भी जानकारी होगी मैं सेयर करता रहूंगा, कोई जरूरत हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आप फिन हमें वाट्साप कर सकते हैं, कोई दिक्कत प्रसानी जो होगी, जो भी आपकी होगी, वो जो है कि आपकी दूर की जाएगी, तो आने वाली वीडियो में फिर से मिलते हैं, तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, नमस्कार.